नमस्कार साथ वह बहुत स्वागत है आपका इंप्लमेंट्स पॉइंट बार जैसा कि आपको पता है कि डीडिये ने अपनी बरती के लिए फॉर्म औरलाइन बरना चुरू करवा दिये हैं आज हम आपको यह फॉर्म भरके दिखाएंगे स्टेप बाई स्टेप आपको समझा आ रही है तो आप उसका समाधन कर सकते हैं चलिए शुरू करते हैं कि सब्सक्राइब कीजिए एंप्लमेंट्स पॉइंट चैनल को और पाइए गवर्मेंट्स की लेटेस्ट अपडेट्स और साथी बेल आइकल को पैस करना ना भूले साथी सबसे पहले हम dda-recruitment 22 सार्च करेंगे जोब्स डीदिए पर क्लिक कर देंगे जैसी यह विकल पाएगा यहां डारेक्ट रेक्रीटक्रीट मेंट 22 लिंक और सब्सक्राइब करेंगे यहां थोड़ी सी जानकारी आपको मिल जाएगी जैसे फॉर्म बने की स्टार्टिंग एक अपरेल है लास्ट तीस अपरेल है और फीस आप चार में तक जबा करा सकते हैं इसके बाद यहां नीचे जब आएंगे यहां यह एक डिकलेशन होगा जिसको आपको पढ़ना होगा अगली बार आएंगे तो आप रेइस्टर करेंट वाले पर क्लिक करेंगे उसको विंड़ो खुलेगी जिसमें आपको जनकर दी जाएगी कि इंटरेट एक्स्प्लोरर वर्जन गया रहे या फिर मोजिला फायरफॉक्स वर्जन 55-72 या फिर गूगल क्रोम वर्जन 58-280 पर आप फॉर्म बरेंगे तो अच्छा रहेगा इसको आप कर देंगे उसके बाद आप पर्सनल डिटेल बरना शुरू करेंगे सबसे पहले करेंगे रहेंगे इंडार करेंगे उसके बाद यहां लिखेंगे और समिट पक्लिक कर देंगे इस तरीके से हमारा रहेंगे आपके सामने लिखा आ जाएगा सायेका अपको आपको आजएगा जिसके तुरूंब आप लोगिन करेंगे तो जैसे आपका रिश्राइशन हो जाएगा उसके बाद आपकी डिटिल आए आएंगी और यहां उपार उप्शन आ रहा होगा गो टू एप्लिकेशन फ़र्म पर क्लिक करेंगे उससे आपका आगे खुल जाएगा और अगर आप गलती से लोग आउट हो जाते हैं तो आपको लोग इन कैसे करना है कि आपको दोबारा से उसी फॉर्म प्रोसेस पर जाना है आपके सामने फॉर्म का जो विकल्प है वो खुलेगा जो वेबसाइट पर आ रहा है और रहा है आप उस पर क् करेंगे उससे पहले आपको टर्म से कंडिशन पढ़नी होंगी और आप यहां क्लिक कर देंगे यहां आप अपनी यूजर आइड डालेंगे जो आपके इमेल पर आया है उसके बाद आप लोग इन कर देंगे और दोबारा से वही नोटिफिकेशन आपके सामने आएगा इस करेंगे लिए को ढूलोलोऑ- 有 वाद आप जन्टर स्लिक्ट करेंगे जंडर के लाद डिटा बर्थ है है तो यहाँ यस करेंगे एक्यम LIKE देलीρο roadmap इसका और आपका नाम आरा होगा फिर आप यहां फादस नेम लिखेंगे साधी सिदा है या फिर डावोस्ड है विडो हैं जो भी है यहां लिखेंगे उसके बाद सिटीजन आप इंडिया अब यहां क्लिक करेंगे सेलेक्ट करेंगे इसको और आधा नंबर मेंडरेटरी नहीं है अगर आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं इसके बाद यहां आपका मोबाइल नंबर का कॉलम आ रहा होगा और इमिल आड़ी वो पहले से बढ़ी हुई होगी उसको आपको नहीं छेड़ना है प्रियंट देटेल आजाएगी यहां बोर्ड का नाम लिखेंगे किस एर में आपने पास किया था किस इंस्टूट से किया था सब्जेक्ट कहा गया थे वह आप यहां लिखेंगे और परसंटेज आपकी कितनी थी आप यहां लिखेंगे चीजिए जो है उसको 9.5 से बुढ़ा करना है है उसी के आदर पर आपका यत्ते होगा और जो परसंटेज है वह आप दो डेसिमिल तक लिखेंगे यानि मालीज आपकी 56 परसंट है तो 56.0 लिखेंगे इसको राउंड आफ नहीं करेंगे इसी का आपको ध्यानक ना है क्योंकि यह मैट बनाई आ सकती है अगर नमबर आफ कर अगर है तो आप यहां प्लस करके उसमें पूरी जान काई बढ़ देना अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है आप बिना एक्सपिरंस के भी फॉर्म बर सकते हैं अगर नमबर आफ कैनिट्ट दसयार से ज्यादा होते हैं तो उनको कम करने के लिए एक्सपिरंस के इसका यह प्रोसीजर है वो लागू किया गया है उसका आप यहां बर देंगे और एक से ज्यादा है तो एड़ नियूरो पर क्लिक करके बर देंगे और से आगे आपका फॉर्म बढ़ जाएगा उसके बाद आ जाएगा डाटा सक्सेस्फुली का और आप यहां अपना रीसें इसके बाद आपका फीस का विकल्ब खुल जाएगा आप फीस जो है वो ओनलाइन पे करेंगे और अगर आप एसस्ट वाले हैं बोमेंट करेंट है तो आप फीस का पेमेंट करेंगे उसके बाद आप फॉर्म बने के बाद उसका पेंटा निकलबा के अपने पास सौच्छत रख लेंगे साथ यह थी जानकारी डीडिये में जो वेकैंसी आई हुई है उनके लिए फॉर्म कैसे बरा जाएगा हमने आपको बताया हमें उम्मीद है वीडियो आपको परसंद आया होगा इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और आप नहीं है हमाई चैनल पर त अलवासा में धन्यवाद